हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों ये हमारी दसवीं वीडियो है, इससे पहले हमने नौ वीडियो डाल दी हैं और हमारा लक्ष्य है तीन हज़ार प्रश्न हम वही कंप्लीट करेंगे जो लास्ट एग्जाम में पूछे गए हैं। और अब तक नौ वीडियो हमने डाली हैं, उन्हें आप देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में आपको अलग से सीरीज मिलेगी, HSC exam 2015 से 2021 ऐसे हमने प्लेलिस्ट बनाई है, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये हमारा दसवां भाग है। आप इस मतलब कि आप सभी इस वीडियो के साथ बने रहें और अच्छे लेवल के या फिर हाई लेवल के, मीडियम लेवल के, आसान लेवल के जो भी प्रश्न पूछे गए हैं लास्ट एग्जाम में, हम वो सारे कंप्लीट करेंगे इस वीडियो में। तो पहला प्रश्न आपके सामने है, हरियाणा के डैश में एलिम्को की छठी सहायक उत्पादन इकाई अत्याधुनिक लिम्ब फिटिंग सेंटर का उद्घाटन किया गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये आपका क्या होता है, ये आपका एक कृत्रिम अंग केंद्र होता है। क्या होता है? कृत्रिम अंग केंद्र होता है। इसकी अगर हम बात करें, इसकी जो छठी उत्पादन जो इकाई है ये हरियाणा में कहाँ पर स्थापित की गई है, तो HSC ने इसका जो राइट आंसर माना है बल्लभगढ़। क्या माना है? बल्लभगढ़ बिल्कुल इसका राइट आंसर है। और बल्लभगढ़ आपका कहाँ पर है? फरीदाबाद में है। बल्लभगढ़ को बलरामगढ़ के नाम से भी जानते हैं। प्रश्न नंबर दो आपके सामने है, आसान प्रश्न मैं कह सकता हूं, मंदिरों की अधिकता के कारण किस शहर को छोटी काशी कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, छोटी काशी किसे कहते हैं? जहां पर मंदिर अधिक है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा भिवानी बिल्कुल सही आंसर है। और दोस्तों बहुत ही जल्दी हम कंप्लीट करेंगे। वैसे जो प्रश्न नंबर एक है ना, इसमें डी लिखा हुआ है, इससे आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ये आपके बल्लभगढ़ में है, इससे जो पीडीएफ में एरर है इसे हम ठीक कर देंगे भाई, आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं, इसमें जो भी एरर है उसे हम ठीक कर देंगे। प्रश्न नंबर तीन आपके सामने है, ये भी देख लेते हैं साथ के साथ है। रबी फसलों की बुवाई को चिन्हित करने के लिए और प्रश्न उत्तर के रूप में कौन सा नृत्य किया जाता है? देखो इसका ना रबी की जो फसलों की जो बुवाई होती है या बिजाई होती है उसकी हम बात करें और एक दूसरे से प्रश्न उत्तर करते हैं, तो उस नृत्य का कौन सा संबंध है भाई, जो आपकी रबी की फसल से किस नृत्य का संबंध है? तो इसका जो राइट आंसर माना गया HSC के द्वारा लू नृत्य रहेगा। और इस नृत्य का आयोजन होली से दो हफ्ते पहले शुरू होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना। इसमें जो महिलाएं भाग लेती हैं, जबकि पुरुषों का इस नृत्य से कोई मतलब नहीं है, केवल महिलाओं का ही ये नृत्य है, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। प्रश्न नंबर चार आपके सामने है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अप्रैल 2017 में हरियाणा सरकार ने हरियाणा के स्कूल, कॉलेज और सरकारी विभाग के पुस्तकालय को डैश द्वारा लिखित पुस्तकों के 5000 सेट दान किया है। तो इसका जो राइट आंसर माना है तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। तो ए हम कह सकते हैं यानी कि दीनदयाल उपाध्याय, तो ए बिल्कुल सही आंसर है। और दोस्तों यहाँ पर मेहनत करते हैं, दिखावा नहीं है, अच्छे से आपकी तैयारी करवाते हैं। किस लोकप्रिय कवि ने महाकाव्य मसदूस ए मद जो जर्ज ए इस्लाम की रचना की थी जब वे 1870 के दशक के मध्य में चान्य मेहंदी की निजी नौकर थे। देखो प्रश्न की लैंग्वेज कैसे पूछी गई, किस लोकप्रिय कवि ने महाकाव्य मसदूस ए मत ओ जज्र ए इस्लाम की रचना की थी जब वे 1870 के दशक के मध्य में चान्य मेहदी के निजी नौकर थे। तो इसका जो राइट आंसर माना है HSC ने क्या रहेगा, अल्ताफ हुसैन हाली रहेगा, यानी कि ए बिल्कुल राइट आंसर है। और फिर से रिपीट होगा भाई प्रश्न, ध्यान रखना, ऑफिशियल जो आंसर किया उसके अकॉर्डिंग हम आपके सभी आंसर दे रहे हैं इस वीडियो में। हरियाणा सीमा में थार रेगिस्तान की उपस्थिति के कारण क्या होता है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बिल्कुल हम कह सकते हैं रेत प्रवासन होता है, यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। बहुत ही जल्दी कंप्लीट करेंगे, जितने भी सारे प्रश्न पूछे गए समय खराब नहीं करेंगे। और हमें पता है कि मतलब कि समय की कितनी बचत करनी चाहिए, क्योंकि समय किसी के पास है नहीं, तो बेफालतू में समय खराब करने से कोई बेनिफिट नहीं है। हरियाणा के विकास और पंचायत मंत्री ने डैश के लिए नया ब्रांड लॉन्च करने की घोषणा की है, तो इसका जो राइट आंसर है बिल्कुल जो हम कह सकते हैं महिलाओं के स्वयं सहायता समूह द्वारा उत्पादित उत्पादन के लिए, यानी कि ए बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर आठ, पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्रों में इमारत निर्माण हेतु किस बोर्ड से मंजूरी लेना आवश्यक है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा राज्य वन्य जीव बोर्ड। किससे अनुमति लेना आवश्यक है? राज्य वन्य जीव बोर्ड इसका राइट आंसर है, यानी कि ए बिल्कुल हम कह सकते हैं सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, प्रश्न नंबर नौ, काफी अच्छा प्रश्न है, ऐसे प्रश्न एग्जाम में बनते हैं और आगे भी बनेंगे। शिवालिक पहाड़ियों के विभिन्न छोटे छोटे नालों के पानी का इस्तेमाल करने के लिए डैश छोटे छोटे बांधों का निर्माण करने की योजना बनाई गई है। तो कितने भी छोटे छोटे जो बांध बनाने की योजना है सरकार की, तो इसका जो राइट आंसर माना है HSC ने, तो यानी कि बी बिल्कुल सही आंसर है। तो कितने हैं भाई? सात रहेंगे। और वैसे HSC ये भी पूछता है कई बार कि छोटी छोटी जो पहाड़ियां हैं अरावली की वो किस जिले में है, तो राइट आंसर माना गया महेंद्रगढ़ में है। और कई बार ऐसे भी पूछ लेता भाई छोटे छोटे नालों के रूप में एक बांध का भी प्रयोग किया गया है, यानी कि दो भागों में डिवाइड करके, तो उसका जो राइट आंसर माना गया HSC के द्वारा वो आपका माना गया है कौन सा, बडकल, बडकल झील को मानता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ऐसे भी प्रश्न यहाँ से बन सकता है। प्रश्न नंबर दस आपके सामने है, वस्त्र रिसाइकल करने का वैश्विक केंद्र होने के कारण इस शहर को कॉस्ट ऑफ कैपिटल के नाम से भी जाना जाता है। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर रहेगा पानीपत रहेगा। क्या रहेगा? पानीपत बिल्कुल इसका सही आंसर है। प्रश्न नंबर ग्यारह, जब हरियाणा का नया राज्य बना था तब किसी कवि को हरियाणा राज्य कवि की उपाधि से सम्मानित किया गया। देखो इसमें ना अगर रियल में देखें तो उदय भानु हंस है नहीं, उसके बाद दूसरे राज्य कवि कौन थे उर्दू भाषा के, वैसे तो दूसरे और आखिरी राज्य कवि खुशीराम शर्मा को घोषित किया गया, लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें दूसरे राज्य कवि यानी कि अनूप चंद आफ्ताब भी थे, यानी कि किस भाषा के थे, वो उर्दू भाषा के कवि थे। तो इसका जो आंसर माना गया है तो जो HSC ने माना है वही बिल्कुल सही आंसर रहेगा, अनूप चंद आफ्ताब रहेगा। तो ए बिल्कुल इसका सही आंसर है। प्रश्न नंबर बारह है, जो कि अच्छा प्रश्न हम कह सकते हैं। हरियाणा कौन से प्रसिद्ध कवि ने ये जो भू, भूटान नहीं है, भूदान है, तो ये जो एरर था भाई एचएससी के पेपर में भी एरर था, ठीक है ना। तो वैसे इंग्लिश में अगर आपको कोई हिंदी में प्रश्न समझ में नहीं आता तो इंग्लिश में पढ़ना जरूरी है, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। कई बार हिंदी में मिस प्रिंट होता है, इंग्लिश में बिल्कुल आपको सही मिलेगा और एचएससी इंग्लिश ही मानता है, तो एक बार जरूर देख लें। अगर कोई प्रश्न समझ में नहीं आता है तो इंग्लिश में जरूर चेकआउट करें। हरियाणा के कौन से प्रसिद्ध कवि ने भूदान आंदोलन की में सक्रिय भूमिका निभाई थी? ये हरियाणा में हिसार के रहने वाले हैं, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई परमानंद है। और इनका संबंध कहाँ से है? हिसार से। प्रश्न में ये स्पष्ट लिखा हुआ है भाई, ठीक है, कई बार रिपीट हुआ है प्रश्न। डैश नदी घग्गर नदी की उपनदियों में से एक है, यह पंचकुला जिले में बहती है और पिंजौर के समीप घग्गर नदी में मिल जाती है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा कौशल्या। कौन सा माना गया भाई? कौशल्या बिल्कुल ये सही आंसर रहेगा। और ऑफिशियल जो आंसर की आती है उसके अकॉर्डिंग हम सभी प्रश्नों के आंसर दे रहे हैं आप सभी के लिए। किस नदी के प्राचीन काल में अरुणा नदी के नाम से जाना जाता था? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ए बिल्कुल सही आंसर रहेगा भाई, ए बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा विधानसभा में कितने संसदीय कक्ष हैं? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा हरियाणा विधानसभा में कितने संसदीय कक्ष हैं, तो ए बिल यानी कि एक है भाई, यानी कि बी बिल्कुल राइट आंसर है। प्रश्न नंबर सोलह बहुत ही अच्छा प्रश्न है और ये गलत नहीं होना चाहिए किसी का भी। भारत की पहली सीएनजी ट्रेन हरियाणा के किन दो शहरों के बीच चलाई गई? तो ये आपकी जो सीएनजी ट्रेन है ये 2015 में चली है हरियाणा सरकार के द्वारा, मतलब कि तो मैं नहीं कह सकता ये केंद्र सरकार की योजनाएं होती है, लेकिन हरियाणा में चलाई गई है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा रोहतक से रेवाड़ी है, ठीक है। डेमू, डेमू इस ट्रेन का नाम था, आठ डिब्बे थे इसमें, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये रोहतक से रेवाड़ी के बीच में चलाई गई है, तो ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हम कह सकते हैं। प्रश्न नंबर सत्रह, जटायु संरक्षण प्रजनन केंद्र की स्थापना हरियाणा में कहाँ पर की गई है? इसे हम गिद्ध के नाम से भी जानते हैं। ये प्रश्न फिर से रिपीट हुआ है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा तो हम कह सकते हैं पिंजौर माना गया है। क्या माना गया है? पिंजौर। जबकि पंचकुला, कालका ये भी वहीं के भाग है, लेकिन आपको राइट आंसर मानना है पिंजौर। पिंजौर बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा सरकार ने डैश महिला अथवा लड़की के लिए आजीवन मासिक पेंशन की योजना शुरू की है, तो किसके लिए शुरू की है? तो एसिड अटैक की जो शिकार है उन महिलाओं के लिए सरकार मासिक पेंशन देगी, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ए बिल्कुल सही आंसर है। और आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं हरियाणा सरकार इनको कितनी पेंशन के रूप में रुपए दे रही है प्रति मंथ, तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएँ, ठीक है। तो ये आपके लिए हम छोड़ते हैं प्रश्न। प्रश्न नंबर उन्नीस, जाट समुदाय से संबंधित एक महिला की पारंपरिक पोशाक क्या है? तो अच्छा प्रश्न मैं कह सकता हूं, घाघरी, कमीज, प्रिंटेड ओढ़नी। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा उपरोक्त सभी, यानी कि डी बिल्कुल इसका सही आंसर माना गया। क्या माना गया? डी बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा भाई, ठीक है।
चलो भाई, प्रश्न नंबर 20, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। भेड़ियों के संग है भाई, ठीक है ना, भेड़ियों के ढंग भी आता है, लेकिन HSSC ने जो लिखा वो आपके सामने है। भेड़ियों के संग, संत सिपाही, संग और सहनाई व देशों में देश हरियाणा जैसी कविताएं किस प्रसिद्ध लेखक ने लिखी हैं? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, ये सारी की सारी किसकी हैं, इसमें तीन चार है भाई, कौन कौन सी हैं? एक है आपकी भेड़ियों के संग, संत सिपाही, संग और सहनाई, देशों में देश हरियाणा, तो ये सारी किसकी हैं? उदय भानु हंस की हैं। किसकी हैं भाई? उदय भानु हंस की है। तो बी बिल्कुल सही आंसर रहेगा भाई। प्रश्न नंबर 21, हरियाणा मानसून का समय क्या होता है? ये तो आसान प्रश्न है, अगर थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो आप आराम से इसका आंसर दे सकते हैं। तो ये इसका जो राइट आंसर रहेगा जुलाई से सितंबर होता है। कौन सा होता है भाई? जुलाई से सितंबर होता है। प्रश्न नंबर 22, हरियाणा में विशेष पर्यावरण न्यायालय की स्थापना कहाँ पर की गई है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा यानी कि डी हम कह सकते हैं, ए और बी दोनों ही सही हैं, तो डी बिल्कुल राइट आंसर माना गया है। प्रश्न नंबर 23, तो ये प्रश्न इसमें ऑप्शन नहीं है, वैसे ही आपके सामने है। मिशन इंद्रधनुष हरियाणा के किस प्रकार की उपयोगी था? तो ये सभी अप्रतिरक्षित और आंशिक रूप से प्रतिरक्षित बच्चों और गर्भवती महिलाओं को प्रतिरक्षित किया गया है। तो ये प्रश्न की लैंग्वेज है और ये आपके सामने आंसर है भाई। एक बार देखेंगे, दो बार देखेंगे, अच्छे से समझ में आएगा। पीडीएफ हम शेयर कर रहे हैं टेलीग्राम चैनल पर, लिंक हमने डाल दिया इस वीडियो, वहां से आप जुड़ सकते हैं। हर पीडीएफ आपको वहीं पर मिलेगी। कौन सी नदी हरियाणा से राजस्थान में प्रवेश करती है? तो इसका जो राइट आंसर माना गया है HSSC के द्वारा, तो ए बिल्कुल राइट आंसर माना गया भाई। कौन सी रहेगी? घग्गर नदी रहेगी, तो ए बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर 25, लोकप्रिय मान्यता के अनुसार सन्निहित सरोवर में स्नान करना पवित्र माना जाता है क्योंकि यह डैश का मिलन स्थल है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा सात पवित्र सरस्वती नदियां, यानी कि ए बिल्कुल राइट आंसर हम कह सकते हैं। प्रश्न नंबर 26, हरियाणा में डैश विधानसभा है, दो सदनीय है, तीन सदनीय है, एक सदनीय है, या फिर ए और बी दोनों ही सही है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा एक सदनीय है भाई। कैसी है? एक सदनीय है। तो ये प्रश्न भी अपने आप में बहुत ही अच्छा प्रश्न हम कह सकते हैं। तो फिलहाल के लिए बस इसमें इतने ही प्रश्न हम आपके लिए लेकर आए, एक प्रयास किया आपके लिए अच्छे से कवर करवाएं, कोशिश हमारी जारी है आप सभी के लिए और आगे भी करते रहेंगे जब तक आपके 3000 प्रश्न कंप्लीट नहीं हो जाते। हम हार मानने वाले नहीं हैं और आपका भी फर्ज बनता है कि आप इस वीडियो को शेयर करें। और दोस्तों आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।